दोस्तों, कम्पूटर चलाते समय, एक प्रोब्लम मुलोक आता है, यदि किसी भी फाइल का अंदर का डेटा देखना हो, तो हम इस पे रेक इस तरह से ओपन करके, या या फाइल पे डवल किलिक करके जो है, इसके अंदर का डेटा देखते हैं, लेकिन यदि इस फाइल को भी इसी पेज में जो है, रिव्यू ओपन हो जाएगा, इसके बाद आप यदि किसी भी फाइल पे किलिक करते हैं, उसका डेटा जो है, आपको यहाँ पे दिखाई दे देंगे, चाहे वर्ड फैलो, एक्सल फैलो, या कोई और फैलो, इस तरह से यहाँ पे आप देख रहे हैं और यहाँ से आप डेटा को कॉपी भी कर सकते हैं, इस तरह से सेलेक्ट करके आप कॉपी भी कर सकते हैं, और दूसरे जगा उसको पेस्ट कर सकते हैं, इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए, सेर सस्क्राइब और लाइक मिलते हैं अगले वीडियो में